हेलो एवरीवन, तो आज के इस वीडियो में हम लोग जो यहाँ पे Workshop Calculation And Science का जो सेकेंड ईयर का जो सिलेबस है उसको हम लोग यहाँ पे डिस्कस करने वाले हैं। तो इसके प्रीवियस वीडियो में मैंने जो यहाँ पे आपका जो फर्स्ट ईयर का Workshop Calculation And Science का है सिलेबस वो मैंने यहाँ पे आपको डिस्कस कर दिया है। यदि आपने नहीं देखा तो आप लोग देख लीजिएगा, यहाँ पे वीडियो जो अपलोडेड है आपका, ठीक है। NSEIT का जो सिलेबस रहने वाला है आप लोगों को पता होगा कि इस बार जो एग्जाम आपका कंडक्ट कराएगी वो दूसरी एजेंसी है। पहले जो आपका एग्जाम ऑनलाइन एग्जाम हुआ था वो आपका कौन था, आपका निम्मी कराई थी, पर इस बार आपको कौन कराएगी तो NSEIT कराने वाली है, जिसके ऊपर की मैंने वीडियो भी बना दिया है, आप लोगों ने देख लिया होगा, नहीं देखा तो इसको देख लीजिएगा, आपको समझ में आ जाएगा कि इस बार जो एग्जाम आपका कौन कराने वाला है, ठीक है। तो इस बार यदि आपका यहाँ पे NSEIT कराएगी तो उसका सिलेबस क्या रखने वाला है, क्या चीज़ आपको पढ़ना है, तो ये सारी चीज़ के ऊपर भी मैंने वीडियो बना दिया है। तो फिलहाल अभी हम लोग बात करेंगे यहाँ पे Workshop Calculation And Science second year के लिए, और यदि आप फर्स्ट ईयर के स्टूडेंट हैं तो ये वाला वीडियो आप लोग देख लीजिएगा, ठीक है। तो फर्स्ट ईयर का सिलेबस मैंने ऑलरेडी सुबह में अपलोड कर दिया था, अब हम लोग सेकेंड ईयर का सिलेबस यहाँ पर डिस्कस करेंगे। और इसके बाद जो है नेक्स्ट वीडियो जो आएगा उसमें हम लोग इलेक्ट्रीशियन ट्रेड थ्योरी का सिलेबस क्या रहने वाला है आपका, फीटर ट्रेड थ्योरी का फर्स्ट ईयर सेकंड ईयर का सिलेबस क्या रहने वाला है, डीजल मैकेनिक्स का क्या रहने वाला है, या फिर अदर जो भी ट्रेड्स हैं आप लोग कमेंट करके नीचे बनाइए बताइएगा। पहले फिलहाल तो मैं ये तीन ट्रेड का अपलोड करूंगा, उसके बाद यदि इसके अलावा आपका कोई ट्रेड है तो आप लोग कमेंट करके नीचे बताइएगा कि आपका ट्रेड का आपको यदि चाहिए सिलेबस तो मैं उसके ऊपर वीडियो बना दूंगा, ठीक है। तो आप लोग ये सिलेबस कहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं, तो इसका जो लिंक है वो टेलीग्राम ग्रुप पर मैं इसको सेंड कर दूंगा, वहाँ से आप लोग इसको डाउनलोड करके डिटेल में देख सकते हैं। और साथ ही साथ जो सिलेबस है उसका तैयारी भी आप कर सकते हैं। यहाँ पर नीचे में यदि जाइएगा तो यहाँ पे जो आपका इसका थ्योरी पार्ट भी दिया गया है, ठीक है। देख सकते हैं यहाँ पे जो भी सिलेबस है उसका थ्योरी भी यहाँ पे आपका डिस्कस किया गया है, ठीक है ना। तो इस पीडीएफ को यदि आप डाउनलोड कर लेते हैं तो सिर्फ इससे आपका जो है सिलेबस का ही आपको नॉलेज नहीं होगा, बल्कि जो सिलेबस जो भी टॉपिक है उसका भी वीडियो आपको आ, मतलब उसका जो है पीडीएफ में उसके बारे में भी डिटेल में दिया गया है, ठीक है। तो चलिए अब बिना यहाँ पे टाइम वेस्ट किए हुए स्टार्ट करते हैं और डिस्कस कर लेते हैं सिलेबस। तो इसके पहले आपने यदि चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लीजिएगा। तो चलिए अब देखते हैं, सबसे पहला जो यहाँ पे देखिए आपका ये जो आपका कॉमन है फॉर ऑल इंजीनियरिंग ट्रेड है ना, अंडर CTS, जो भी CTS के अंतर्गत आपका ट्रेड आता है सभी ट्रेड के लिए एक वैलिड है, टू इयर्स ट्रेड जो भी होता है, चाहे आपके इलेक्ट्रीशियन हो फीटर हो, सभी के लिए, ठीक है। अब यहाँ पे पहला यदि टॉपिक हम लोग ले तो पहला देखिए यहाँ पे कौन सा चैप्टर आपका फ्रिक्शन चैप्टर है, ठीक है। तो फ्रिक्शन चैप्टर जो ये फर्स्ट चैप्टर आपका, जिसमें अंतर्गत आपको क्या पढ़ना है, एडवांटेज पढ़ना है, डिसएडवांटेज पढ़ना है, लॉ ऑफ फ्रिक्शन पढ़ना, कोफिशिएंट ऑफ फ्रिक्शन पढ़ना, एंगल ऑफ फ्रिक्शन पढ़ना है, सिंपल उस पर बेस्ड जो आपका प्रॉब्लम होता है वो सारा प्रॉब्लम आपको यहाँ पे करना है, ठीक है। उसके बाद फ्रिक्शन में आपको लुब्रिकेशन थोड़ा देखना है, कोफिशिएंट ऑफ फ्रिक्शन के बारे में जानना है। तो ये सारा चीज़ जो आपको ये फर्स्ट चैप्टर है जो कि आपको बेसिक जानना है, ठीक है। तो बहुत ही सिंपल सा रहता है, और अब यदि आपके पास बुक है तो आप देखिएगा दो से तीन पेज में ज़्यादा से ज़्यादा इसका थ्योरी रहता है, तो आप इसको बहुत ही आसानी से कर सकते हैं, ठीक है। अभी भी आपके पास बहुत ज़्यादा टाइम है। यदि ऑनलाइन एग्जाम की बात करें तो आपका तेईस से बढ़ा के डेट जो है तीन तारीख कर दिया गया है, तो आपके पास अभी भी यहाँ पे दस दिन का समय है, तो आप लोग उसमें तैयारी चाहें तो कर सकते हैं, ठीक है। तो नेक्स्ट जो टॉपिक है वो क्या आपका सेंटर ऑफ ग्रेविटी, दूसरा जो टॉपिक है वो क्या है, सेंटर ऑफ ग्रेविटी, है ना। तो इससे रिलेटेड आपका यहाँ पे आपको स्टडी करना, सेंटर ऑफ ग्रेविटी के बारे में जानना है, ठीक है। तो पहला फ्रिक्शन, दूसरा सेंटर ऑफ ग्रेविटी और तीसरा चैप्टर आपका देखिए क्या है, एरिया ऑफ कट, है ना, out regular surface and area of irregular surface. तो यहाँ पे सरफेस, रेगुलर सरफेस और इरेगुलर सरफेस का आपको एरिया निकालने के लिए आना चाहिए, या फिर कोई कटे हुए पोर्शन का, जैसे आपको स्क्वायर दे दिया है तो इसका ये वाला पोर्शन आपको काट देगा, तो इन सारी चीज़ का एरिया फाइंड करने के लिए आपको आना चाहिए। सर्कल का हो सकता है या फिर आपका स्क्वायर का हो सकता है, रेक्टेंगल का हो सकता है। तो ये सारा दूसरा चैप्टर, तीसरा चैप्टर है। और चौथा चैप्टर यदि देखें, चौथा चैप्टर आपका क्या है, यहाँ पे अलजेब्रा है, ठीक है। अलजेब्रा देख सकते हैं यहाँ पे अलजेब्रा में आपको एडिशन, सब्सट्रैक्शन, मल्टीप्लिकेशन, डिवीजन ये आना चाहिए अलजेब्रा। उसके बाद यहाँ पे देख सकते हैं ये सारे जो चीज़ें हैं, ये सारे डिटेल्स में सॉल्यूशन आप यहाँ पे मतलब आप देख सकते हैं क्या क्या इसके अंदर आपका रहने वाला है, अलजेब्रा के अंदर क्या क्या पढ़ना है आपको, ठीक है। क्योंकि देखिए अलजेब्रा तो बहुत बड़ा चीज़ है, है ना, पर आईटीआई लेवल पे आपका क्या है और इसमें जो चीज़ है वो यहाँ पे नीचे दिया गया है, ठीक है। उसके बाद नेक्स्ट जो आपका टॉपिक है वो क्या है आपका चैप्टर नंबर फाइव और वो है इलास्टिसिटी, है ना। इलास्टिसिटी यानी प्रत्यास्था जिसको हिंदी में बोलते हैं। तो इसमें देखिए आपको क्या पढ़ना है, इलास्टिसिटी, प्लास्टिसिटी ऑफ मटेरियल पढ़ना है, स्ट्रेस स्ट्रेन कर्व पढ़ना है, ठीक है। स्ट्रेस स्ट्रेन का आपको बेसिक फार्मूला आना चाहिए, क्या होता है स्ट्रेस स्ट्रेन ये आना चाहिए, हुक्स लॉ क्या होता है, है ना, यंग मॉडुलस क्या है आपका, ये सारी चीज़ आपको इसके अंतर्गत पढ़ना है। उसके बाद यदि आगे की टॉपिक की बात करें, देखिए यहाँ पे हीट ट्रीटमेंट और आपका कौन सा टॉपिक है यहाँ पे, चैप्टर नंबर सिक्स जो वो क्या है, हीट ट्रीटमेंट है, ठीक है। तो ये आपको देख सकते हैं यहाँ पे हीट ट्रीटमेंट ये एक आपका यहाँ पे, जिसमें हार्डनिंग हो गया, टेम्परिंग हो गया, एनिलिंग हो गया, नॉर्मलाइजिंग हो गया, केस हार्डनिंग, ये सारी चीज़ आपको हीट ट्रीटमेंट के अंतर्गत पढ़ना है। उसके बाद नेक्स्ट यदि टॉपिक की बात करें तो यहाँ पे प्रॉफिट एंड लॉस, तो देख सकते हैं सात नंबर चैप्टर जो आपका सेवन नंबर चैप्टर क्या है आपका, प्रॉफिट एंड लॉस है, ठीक है। इस पे बेस्ड सिंपल प्रॉब्लम आपको करना, सिंपल इंटरेस्ट, कंपाउंड इंटरेस्ट, ये भी आपके यहाँ पे आता है, ठीक है। उसके बाद नेक्स्ट यदि लास्ट, नेक्स्ट और लास्ट यानी टोटल एट चैप्टर यहाँ पे आपका दिया गया है, बस इतना ही आपको करके जाना और अच्छे नंबर आपको जो आ जाएगा, ठीक है। तो लास्ट क्या आपका एस्टिमेशन एंड कॉस्टिंग है ना, एस्टिमेशन एंड कॉस्टिंग ये लास्ट चैप्टर है। तो ये टोटल मिला के यदि बात करें तो यहाँ पे एट चैप्टर है जो आपको सेकेंड ईयर के सिलेबस में कवर करने हैं, ठीक है। तो I hope आपको समझ में आ गया होगा कि आपको सेकेंड ईयर के यदि आप स्टूडेंट हैं, चाहे आप अठारह बीस सेशन के हो या उन्नीस इक्कीस सेशन के स्टूडेंट हो, तो आपको क्या तैयारी करना। सबसे पहला फ्रिक्शन हो गया, उसके बाद centre of gravity, area of cut, algebra, elasticity, heat treatment, plus profit loss और एस्टिमेशन एंड कॉस्टिंग, है ना। तो ये सारे टॉपिक आपको स्टडी करने हैं। अब बात कर लेते हैं यदि आपके पास बुक नहीं है तो आप कहाँ से कवर कीजिएगा। तो देखिए यहाँ पे नीचे में जो इसी पीडीएफ में नीचे में आप देखिएगा एक एक टॉपिक को यहाँ पे डिस्कस किया गया, साथ ही साथ उसका जो प्रॉब्लम है उस पर बेस्ड जो भी प्रॉब्लम्स आपके एग्जाम में पूछे जा सकते हैं वो भी यहाँ पे कराया गया है, ठीक है। तो इस पीडीएफ को आप डाउनलोड कर लीजिएगा। इसको कहाँ से डाउनलोड कीजिएगा तो टेलीग्राम ग्रुप पर ये पीडीएफ मैं शेयर कर दूंगा और इसको आप यहाँ से चैप्टर वाइज चैप्टर यहाँ पर दिया गया है, इससे आप पढ़ सकते हैं और ऊपर में सिलेबस दिया गया तो आप सिलेबस भी देख सकते हैं, ठीक है। तो इसके अलावा यदि आपको किसी अदर टॉपिक के ऊपर वीडियो चाहिए, किसी अदर चीज़ का आपको यहाँ पे जो आपको किसी अदर ट्रेड का या फिर आपको कोई भी सब्जेक्ट का आपको चाहिए इसका सिलेबस, तो आप लोग नीचे कमेंट कीजिएगा, मैं उसके ऊपर बनाने का कोशिश करूँगा, ठीक है। तो मैं नीचे देखूंगा कमेंट में कि कौन सा स्टूडेंट जो क्या चीज़ कौन सा ट्रेड का कमेंट किया है, उसी ट्रेड के ऊपर मैं नेक्स्ट वीडियो लाऊंगा, ठीक है। तो फिलहाल इलेक्ट्रीशियन हो गया, फीटर हो गया और आपका डीजल, ये तीन चीज़ का मैंने टारगेट रखा है। फर्स्ट ईयर और सेकेंड ईयर का ट्रेड थ्योरी का सिलेबस जो वो डिस्कस कर दूंगा और एम्प्लॉयबिलिटी स्किल का जो सिलेबस है वो भी मैं यहाँ पे डिस्कस कर दूंगा, ठीक है। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तो मेक श्योर कि आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लिया है और बेल आइकन को प्रेस कर दिया है, ताकि जब भी मैं वीडियो डालूंगा तो आप लोगों को नोटिफिकेशन जो वो मिल जाएगा, है ना। इसलिए चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।